तो हाय गाइस, आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे अपने अगले टॉपिक से, जो कि है lymph. तो पहले हम इस डायग्राम से पढ़ेंगे और फिर इस पैराग्राफ को पढ़ेंगे, जिससे आपकी अंडरस्टैंडिंग बेटर होगी इसके बारे में। तो पहले हम lymph के बारे में पढ़ रहे हैं तो हमें पता होना चाहिए कि lymph होता क्या है बेसिकली। अब आपको ये बेसिक नॉलेज तो होगी कि हमारा जो blood होता है वो आर्टरीज़ में ऑक्सीजनेटेड blood अपना फ्लो होता है और वेन्स में अपना डीऑक्सीजनेटेड blood फ्लो होता है। अब आर्टरीज़ और वेन्स को ही कनेक्ट करती हैं अपनी capillaries, और ये capillaries का डायमीटर काफ़ी छोटा होता है और इन्हीं में से ही कुछ सब्सटेंसेस अपने बाहर को डिफ्यूज़ आउट हो जाते हैं। आगे पढ़ेंगे कि क्या-क्या सब्सटेंसेस अपने डिफ्यूज़ होते हैं, लेकिन जो सब्सटेंसेस डिफ्यूज़ हो जाते हैं उन्हीं को और अपने tissues में चले जाते हैं, उसी को हम lymph कह देते हैं। अब आपके दिमाग में आना चाहिए कि डिफ्यूज़ आउट हो क्यों रहे हैं। तो ये डिफ्यूज़ आउट बेसिकली हो रहे हैं बिकॉज ऑफ प्रेशर डिफरेंस। अब प्रेशर डिफरेंस कैसे क्रिएट, क्रिएट हो रहा है कि जो अपनी आर्टरीज़ है उनका जो डायमीटर है वो लार्ज होता है और जो अपनी capillaries हैं उनका डायमीटर स्मॉल होता है। आपको डायग्राम में भी क्लियरली दिख रहा होगा, इसका डायमीटर काफ़ी बड़ा है एज़ कंपैरिजन टू इसका डायमीटर काफ़ी छोटा है। तो उससे एक प्रेशर डिफरेंस क्रिएट होता है। अब उस प्रेशर के कारण क्या होगा कि इससे fluid ज़्यादा अंदर को जा रहा है, लेकिन इधर डायमीटर छोटा है, तो प्रेशर की वजह से कुछ fluid अपना बाहर को डिफ्यूज़ आउट हो जाता है। अब क्या-क्या चीज़ें डिफ्यूज़ आउट होती हैं, अब ये डिपेंड करेगा कि जो capillaries में पोर का साइज़ है वो कितना बड़ा है, क्योंकि अगर कोई सब्सटेंस उसके पोर साइज़ से बड़ा हुआ तो वो डिफ्यूज़ आउट नहीं करेगा। तो पहले हम देख लेते हैं कि lymph का कंपोनेंट्स में क्या-क्या आते हैं। तो पहला आता है अपना डब्ल्यू बी सीज। अब इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि फॉर्म्ड एलिमेंट्स में से अपने डब्ल्यू बी सीज मेजर हैं जो कि बाहर को डिफ्यूज़ आउट होते हैं, अपने R B C diffuse out नहीं होते। रीज़न है कि आर बी सीज का साइज़ बहुत बड़ा होता है as comparison to W B C, तो इसी कारण वो कैपिलरी के पोर से नहीं निकल पाते, इसलिए डब्ल्यू बी सीज अपने बाहर डिफ्यूज़ आउट होते हैं। आगे जाके हम पढ़ेंगे कि डब्ल्यू बी सी का बाहर फंक्शन क्या है। कुछ प्रोटीन्स, प्रोटीन्स के आगे मैंने स्मॉल स्पेशली लिखा है क्योंकि लार्ज प्रोटीन्स नहीं डिफ्यूज़ आउट होते। उसके बाद ग्लूकोज डिफ्यूज़ होते हैं, Fats डिफ्यूज़ हो जाते हैं, वाटर डिफ्यूज़ हो जाते हैं और कुछ सॉल्ट्स भी अपने बाहर को डिफ्यूज़ आउट हो जाते हैं। अब जो ये लिक्विड डिफ्यूज़ आउट हुआ इसी को हम lymph कहते हैं। Lymph कह सकते हैं, tissue fluid कह सकते हैं या फिर interstitial fluid भी कह सकते हैं। अब इनमें से जो fluid, ज़्यादातर fluid है वो वापस वेन्स में से एंटर हो जाता है। जैसे ये tissue के अंदर है, इनमें से काफ़ी वापस इस वेन के अंदर एंटर हो जाता है, लेकिन कुछ fluid फिर भी अपना tissue के अंदर ही बचा रह जाता है। अब उस fluid को हमें वापस अपने वेसल्स में लाना पड़ेगा क्योंकि उधर ज़्यादा एक्यूमुलेट हो गया fluid वहाँ पर, तो वहाँ पर भी प्रॉब्लम हो सकती है। दूसरी प्रॉब्लम ये होगी कि अगर हमारी blood वेसल में से कुछ fluid बाहर को लीक हो गया तो हमारा ब्लड का वॉल्यूम भी डिस्टर्ब हो जाता है, जिसके कारण हमें वो tissue fluid वापस अपने वेसल्स में लाना पड़ेगा। तो जो भी अपना tissue fluid उधर रह गया, बच गया, तो वो कुछ वेसल्स जिनको हम lymphatic capillaries कहते हैं उनमें आ जाएगा, एंटर हो जाएगा और बहुत सारी lymphatic capillaries मिलके एक लार्ज वेसल बना देगी जिसको हम लिम्फेटिक वेसल कहते हैं। ये आपको दिख रहा होगा। और इसी लिम्फेटिक वेसल से फर्दर जाके ये fluid वापस एंटर कर जाएगा अपने हार्ट के अंदर। अब पॉइंट आता है कि जब ये lymph डिफ्यूज़ हुआ अपने tissues के अंदर, इसका रोल क्या हुआ वहाँ पे? तो जो अपना lymph है उसमें आपको दिख रहा होगा कि lymph के में अपना ग्लूकोज है, प्रोटीन्स है, Fats हैं। तो ये ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे tissues को चाहिए होती हैं। ऑक्सीजन को भी ये ट्रांसपोर्ट कर देता है। तो lymph का बेसिक फंक्शन हुआ कि अपने tissues को ये ऑक्सीजन, ग्लूकोज, प्रोटीन्स, Fats वगैरह ट्रांसपोर्ट कर सकता है। और जब अपना lymph वापस एंटर करता है अपने वेन्स में, क्योंकि कुछ ज़्यादातर परसेंटेज वापस एंटर हो जाता है अपने वेन्स में, कुछ परसेंटेज पीछे रह जाते हैं, लेकिन जो परसेंटेज एंटर कर जाता है वेन्स में वो वाला पोर्शन अपना सी ओ टू भी कैरी कर रहा होता है lymph का, मतलब तभी हमारे वेन्स के अंदर सी ओ टू का अमाउंट हाई होता है। तो ये बेसिक फंक्शन हमें lymph का समझ आता है। अब हम कुछ और फंक्शन उसके पढ़ लेते हैं। तो यहाँ पे फंक्शंस ऑफ lymph पढ़ेंगे। Exchange of nutrients and gases, वही मैंने आपको अभी बताया कि जब आर्टरी से, जब capillaries से लीक आउट हुआ तो lymph ने अपना ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट कर दी, ग्लूकोज ट्रांसपोर्ट हो गया, Fats वगैरह अपने टिश्यू को प्रोवाइड कर दिए। और जब उसमें वो वापस वेन्स में एंटर हुआ तो उस tissue fluid या lymph में अपना सी ओ टू का अमाउंट था, क्योंकि टिश्यू सी ओ टू को भी बाहर डिफ्यूज़ करते हैं, तो वो वापस वेन में आ गया। तो इसी तरह एक्सचेंज ऑफ nutrients में ये हेल्प करता है। दूसरा है कि हमने पढ़ा कि it contains W B Cs, so W B C helps in defence, क्योंकि आपको पता होगा कि डब्ल्यू बी सीज एक तरह से हमारी बॉडी का डिफेंस सिस्टम में हेल्प करते हैं, तो ये डिफेंस में भी काम करता है। Fats absorption also occurs in lymph. अगर आपको डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन वाली मेरी वीडियो देखी होगी तो उसमें हमने जब इंटेस्टाइन में हमने एब्जॉर्प्शन के बारे में पढ़ा था तो हमने पढ़ा था कि Fats हमारे blood vessels में सीधा डिजॉल्व नहीं होते, क्योंकि अपने blood vessel में मेजर कंपोनेंट एक वाटर का भी आ जाता है, तो उसके अंदर फैट सॉल्यूबल नहीं होते। तो उसके लिए हमने स्पेशल blood vessels पढ़ी थी जिसको हमने lacteals कहा था। तो fats are absorption also occurs in lymph, और lacteals ही के अंदर भी lymph ही होता है एक तरह से, तो ये Fats की ट्रांसपोर्ट में भी हेल्प करता है। दूसरा है कि lymph में सर्टेन hormones भी हो सकते हैं।
तो ये हमने कुछ फंक्शंस पढ़ लिए lymph के, हमने पढ़ लिया कि lymph क्या होता है और उसके कंपोनेंट्स में क्या-क्या आते हैं। अब हम NCERT से ही इसको पैराग्राफ को पढ़ लेते हैं। As the blood passes through the capillaries in tissues, some water along with many small water-soluble substances move out to the space between the cells of the tissues. हमने भी पढ़ा कि जब capillaries में हमारा ब्लड फ्लो कर रहा होता है तो कुछ सब्सटेंसेस बाहर को लीक आउट हो जाते हैं, लीविंग द लार्जर प्रोटीन्स। तो लार्जर प्रोटीन्स नहीं होते क्योंकि उसका साइज बड़ा होता है प्रोटीन्स का, तो वो बाहर को नहीं हो पाते। And most of the formed elements, हम मैंने अभी बताया था कि आरबीसी अपने डिफ्यूज आउट बाहर नहीं होते because of their size. Now this fluid released out is called interstitial fluid और tissue fluid. इसी को ही हम interstitial fluid या फिर tissue fluid बोलते हैं। It has the same mineral distribution as that in plasma. तो ये तो कॉमन सेंस है कि हमारे ब्लड में से ही कुछ पोर्शन बाहर को डिफ्यूज आउट हो गया, तो बिल्कुल सेम तो नहीं होती लेकिन थोड़ी बहुत सेम होगी अपने प्लाज्मा की तरह इसकी mineral distribution. अब इसका कुछ फंक्शंस को मेंशन किया गया है, जैसे exchange of nutrients, gases. Gases का जैसे मैंने बताया ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट, CO2 का ट्रांसपोर्ट में भी ये हेल्प कर देती है। Between the blood and the cell, अब इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है, ऑलवेज लिख दिया इन्होंने यहाँ पे, मतलब हमेशा अगर gases का ट्रांसपोर्ट हो रहा है वो lymph के हेल्प से होगा। An elaborate network of vessels called the lymphatic system. अब हमने पढ़ा था कि जो ये fluid है ये कुछ fluid tissue के बीच में ही रह जाता है जो कि प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो हमें एक ऐसा सिस्टम चाहिए जो हमारे lymph को उस जगह से निकाल के दूसरी जगह पे ड्रेन कर दे। तो वही हम पढ़ेंगे कि हमारा lymphatic system ऐसे ही काम करता है। It collects the fluid and drains it back to the major veins. The fluid present in the lymphatic system is called the lymph, और इसी को हम lymph कह देते हैं। Now lymph is a colourless fluid containing specialized lymphocytes. Lymphocytes WBC की एक टाइप हो गई which are responsible for immune responses. हमने अपने फंक्शंस में भी पढ़ा था कि it contains WBCs, helps in defense. Lymph is also an important carrier for nutrients, hormones, etc. Fats are absorbed through the lymph in the lacteals present in the intestinal villi. तो हमने बेसिकली पढ़ लिया कि lymph होता क्या है, lymph के कंपोनेंट्स क्या हैं, lymph का मेजर फंक्शंस क्या हैं। हमने इसमें lymph को पूरी अच्छे तरीके से डिस्कस कर लिया। तो इस वीडियो में इतना ही। अपनी अगली वीडियो में हम सर्कुलेटरी पाथवे से शुरू करेंगे। तो इसी के साथ ये वीडियो एंड।